आज मैं आपके साथ मैकरोनी की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं उमीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी इसके इंग्रीडेंट्स में मैं गाजर यूज करूँगी शिमला मिर्च यूज करूँगी जिनको मैंने बारी काट लिये हैं आप चाहें तो किसी भी तरह से इनको क सकते हैं उसके लाव मैं इसमें चिकन आइट करूँगी बारी कटवी बंगोबी आइट करूँगी साथ ही मैं इसमें चिली सॉस सॉय सॉस और विनिकर यूज करूँगी और मटर यूज करूँगी तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने एक जैसे के पानी गरम हो चुक है इसमें आप मैकरोनी आट करूगी याद रहे कि आप थंडे पानी में मैकरोनी आट मत कीज़ेगा है जिब तक यह मारी मैकरोनी वाइल हो रही है साथ ही साथ हम सबजी यों को सोते कर लेते हैं इसमें मैंने जिस्त 1 तेबल स्पून आट किया है आप जानते हैं कि मैकरोनी में जादा ओल की जरूरत नहीं होती है जैसे यह थोरा सबस्ताइब थोरा सा लसनतरा का पेस्ट एट करूंगी जैसे इसका कर दोरा साथ हम इसमें चीज़ एट करेंगे हम चिकन को अच्छे तरह फ्राइ करने के बाद इसमें वेजिटेबल साइट करेंगे साथ ही आप देख सकते हैं हमारी मैकरोनी बॉाइल होना से शुरू हो चुकी है यह देखिए हमारा चिकन भी साथ ही साथ और दूआ हो रहा है इसको बिल्गल अपे अच्छी तरह से हर साइट से हम इसको फ्राइए करेंगे जैसे के हम चिकन गोल्डन ब्राउन हो चुक है अब हम हम इसमें वेजिटेबल साइट करेंगे जब से पहले हम गाजर और शिम्ला एड़ करेंगें Weजां चाह बैजर और नाव सहने हैं अब शिम्ला और गाजर एड़ करें कि तरफ में परद टाइम है आप चाहें जो सारी वेजिटेबल्स एक साहती अजया है साथ ही आप देख सकते हैं कि हमारी मैकरोनी अच्छी से बॉाइल हो चुकी है अब हम इसमें से पानी को सेपरेट कर लेंगे अब हम इसको 5-6 मिनुट्स के लिए ढब के रख देंगे ताकि यह भाप में अच्छी तरह से नरम हो जाए तब तक हम अपनी मैकरोनी में से पानी को सेपरेट करके इसको अच्छी तरह से ठंडे पानी से दोलेंगे अब आपने थंटा फानी डाल। ताफ में जानें एक ने विपी तेक्पातु का नाफ का तॉक्sin बाकि कि इसमें की सुषपोफन जालमानें टो हूँ लिचान जानें जान ब्ली एक वाढ़ाविव इसे अची तरह से मिक्स करने के बाद तक्रीबन तीन मिनट तक मैं इसको फिर से धब कर रख दूँगी यह देखे कापी हद तक यह सौते हो चुकी है अब मैं इसमें थोड़ा सा विनिगर एट करूँगी सौया से अचैट करूँगी अब मैं इसमें चिली सौस अचैट कर रही हम अब इसमें हस्पे श्रूरित बिसी भी काली मैक्च अचैट करूँगी ठीक एक से दो मिनट बात मैं इसमें बॉयल कीवी मैकरोनी याचुए मिक्स कर लेंगे यह देखें मैकराओनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है अब जिस्ट फर नेक्स थ्री मिनेट साम इसको डग के रख देंगे उसके बाद हमारी मैकराओनी बिल्कुल रेडी हो जाएगी मैकराओनी तो यह देखें मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीचिए और पैल लाइकन को प्रेस कीचिए ताकि आसने मजीद वीडियो आप तक बाकाईदी से पहुंच सकें